Welcome back to mechanical forum YouTube channel. Mechanical forum YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज जो मैंने कल प्रीवियस वीडियो में मैंने जो आपको ये क्वेश्चन दिया था, इसका आज सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। और ये रहा आपका सॉल्यूशन। एक सेकेंड में थोड़ा सा पेन ले लूँ। ये सॉल्यूशन है कि भाई के का मान माइनस थ्री दिया था और एम बराबर वन है और एन बराबर माइनस फोर है, तो आपको थ्री के, तो यहाँ पे थ्री के का मतलब क्या, थ्री थ्री जा माइनस का नाइन, टू एम है तो टू इंटू एम तो टू वन जा टू, और टू एन है तो मतलब दो दूनी माइनस का कितना हो गया, चार दूनी आठ हो जाएगा। और यहाँ से कितना थ्री के, तो थ्री थ्री जा नाइन प्लस का नाइन हो गया, तो नीचे तो आपका वन आने वाला है और ऊपर क्या आ जाएगा भाई, नौ में से सात का तो एक ऐसा नौ में से माइनस का नौ प्लस का दो तो माइनस का सात हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका ए सही आंसर था, आंसर था। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा ये आ जाता है कि यदि थ्री के ए का पावर सिक्स कितना, ए का पावर सिक्स, ए का पावर सिक्स और ए का पावर माइनस फोर, यदि माइन मल्टीपल में होता है तो पावर जुड़ जाता है, तो यहाँ पे छः माइनस चार हो गया तो दो आ गया, ए का पावर दो, और यहाँ पे भाग में है ए का पावर कितना तीन, तो ए का पावर ए से कट गया तो क्या बचा, ए का पावर ए बच जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन ये रहा कि यदि एक्स का पावर फाइव, तो आप यहाँ पे देखो, यदि आप देखने की कोशिश करोगे तो एक सेकेंड मैं थोड़ा सा ब्रश को, यार बार बार क्या हो रहा है, एक्स का पावर पाँच भाग में है तो पहले तो चार पावर चार, पाँच में से चार गया तो एक और तीन हो गया तो एक्स का पावर तीन बट्टे एक्स, तो कितना बचेगा x square, option number B. अगला क्वेश्चन है कि वाई स्क्वायर प्लस वाई बराबर बारह है तो वाई का मान देखो, आप यदि ऑप्शन में से उठाएंगे तो ऑप्शन से सीधा चलते हैं, एक का मतलब दो का स्क्वायर प्लस दो कितना चार दो छः हो रहा है, नहीं होगा। बी में चलते हैं तो एक का स्क्वायर ये तो कभी नहीं होने वाला, चार का स्क्वायर सोलह ये भी नहीं होने वाला, तीन का स्क्वायर प्लस तीन, ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाने वाला है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन ये रहा कि यदि एक्स प्लस यदि एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर हो तो आपको ये इसका सीधा वैल्यू क्या आ जाएगा भाई, ऑप्शन बी आ जाएगा। मैंने ये सारे आपको बता रखा है प्रीवियस वीडियो में, तो यदि आप देखना चाहते हो तो आप ये देख लेना। ठीक है, क्योंकि ए प्लस बी और माइनस का ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, ए स्क्वायर देखो A plus A square minus B square है तो आपको करना क्या है, ए प्लस बी, तो एक्स प्लस वाई प्लस का एक्स माइनस का वाई हो जाएगा। ठीक, और एक्स प्लस का वाई माइनस का क्या है एक्स और प्लस वाला, ये बात समझ में आया, एक्स वाला से एक्स वाला कट गया, वाई वाला से Y, two x into two है तो क्या हो जाएगा फोर एक्स वाई हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है कि फोर का पावर थ्री फाइव का पावर सिक्स बराबर कितना है, दस का पावर एम है, तो एम का मान ज्ञात करना है। एम का मान बाबू यहाँ सीधा आ जाएगा कितना छः आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे यदि आप तोड़ना चाहे तो ए का कितना हो जाएगा दो गुने पाँच, और यदि इसको तोड़ना चाहे तो दो का स्क्वायर तीन, तो दो का स्क्वायर दो गुने छः, तो दो का पावर छः पाँच का पावर छः, बात समझ में आया। तो यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे आ गया दस का पावर छः बराबर कितना, दस का पावर एम, तो एम बराबर कितना हो जाएगा सिक्स आ जाएगा। बात समझ में आया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे तो अगला क्वेश्चन हमारा ये रहा जो हमारा टारगेट है, जो जितने भी एन टी पी सीज में जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया था उन सबको हम लगाने वाले हैं। ये जो हमारा क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि भाई एक एक्स बराबर ए स्क्वायर माइनस पच्चीस बट्टे ए स्क्वायर माइनस छत्तीस है और एक्स बट्टे वाई बराबर ए माइनस पाँच बट्टे ए माइनस सिक्स है, तो वाई का मान क्या होगा ये बात बताना है। आप खुद देखो कि ए का कितना है, ए माइनस का फाइव, तो बी का कितना हो जाएगा भाई, ए माइनस का सिक्स। यदि आपने इसको क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश किया तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ए प्लस का पाँच अपॉन में ए माइनस का पाँच कितना आ जाएगा, और यहाँ पे नीचे क्या है, ए प्लस का सिक्स इंटू ए माइनस का सिक्स, और एक्स का मान दिया गया, एक्स बट्टे वाई दिया इतना, तो वाई का मान कितना आ जाएगा भाई, एक्स यहाँ पे देख लो, यहाँ पे तो आपका कितना आ जाने वाला है, एक्स बट्टे वाई इतना है, तो आपको बता दो ये इस इक्वेशन में यदि वैल्यू रखोगे तो यहाँ आ जाएगा, ये इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा ए प्लस फाइव बट्टे ए बट्टे सिक्स, जो ये की वैल्यू आ जाएगी। वाई ज्ञात करना है, यदि आपको इतना दिया है वाई बट प्लस वन बटे थ्री और वाई प्लस टू बटे फाइव बराबर थ्री, तो आप यदि यहाँ पे देखो क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करोगे तो वाई का मान यदि आप कितना रख रहे हो भाई, यदि वाई का मान यदि आप यहाँ पे देख लो, इसको सॉल्व करो कि इसको आपने सॉल्व किया तो कितना आ गया, five y plus five plus three y इतना बराबर सिक्स बराबर पैंतालीस आ गया, तो आठ वाई का मान चौंतीस, तो वाई का मान कितना आ जाएगा, आठ चौका बत्तीस, चार पॉइंट टू फाइव आ जाना है। ए का मान दिया है, ए का मान निकालना है आपको, ए प्लस सात बट्टे ए का मान गिवन है, ए का मान आपको ज्ञात करना है यहाँ पे, तो seven by A minus two और बराबर five by A plus two. यहाँ पे आप क्वेश्चंस को सॉल्व करने का तरीका देखो, यदि आप ऑप्शन, ऑप्शन से जा रहे हैं तो यहाँ पे देखो, यदि ऑप्शन ए ले रहे हैं तो माइनस का उन्नीस और माइनस माइनस इक्कीस आ रहा है, और यहाँ पे यदि आप ले रहे हो तो पाँच बट्टे यहाँ पे माइनस का उन्नीस, तो यहाँ पे पंद्रह, तो पाँच दिया पंद्रह, यहाँ भी सात दिया इक्कीस, तो ये सही हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ठीक है, ये वैल्यू पुटिंग से आप कर सकते थे इस क्वेश्चन को। यहाँ पे दिया गया है कि ए का पावर कितना है, ए का power minus one plus B का power minus one divided by A का पावर माइनस टू माइनस बी का पावर माइनस टू, ये ए कट जाएगा तो वन बट्टे क्या आ जाएगा आपका, ए बट्टे, तो ऊपर आ जाएगा क्या, वन बट्टे ए प्लस का वन बट्टे बी, तो ए बी, तो ए बी बट्टे क्या आ जाएगा, ए प्लस बी, आपका ऑप्शन नंबर हमारा बी आ जाना है, बी माइनस का है। ठीक है, बात समझ में आ गया। ये देख लो आपका सोल्यूशन है पूरा। यदि थर्टी फाइव क्वेश्चन देखना चाहेंगे तो x plus x by hundred plus का टेन बराबर ट्वेंटी है, तो ये टेन इधर जाएगा तो टेन आ जाएगा, तो मतलब टेन, और यहाँ पे मल्टीपल में उधर जाएगा तो सॉरी डिवाइड में मल्टीपल आ जाएगा तो वन थाउजेंड आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आ जाना है। यदि thirty five thirty six number question देखेंगे तो ए माइनस फाइव का वैल्यू पाँच दिया है, तो A square plus B square का वैल्यू दिया है कितना, इकतीस, तो आपका ए बी का मान निकालना है। आप खुद देखने की कोशिश करो, यदि पाँच का स्क्वायर प्लस में ए बी का मान कह रहा है, आप यहाँ पे देख लो कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर करने वाले हो तो क्या निकलेगा भाई, आपका निकलेगा A square plus B square और प्लस का टू ए बी, यही निकलने वाला है। और इसका मान कितना दिया है, इकतीस दिया है, इसका मान पाँच तो पच्चीस, पच्चीस में से इकतीस घटाओगे माइनस का छः, टू ए बी, बात समझ में आया। तो टू ए बी बराबर तो ए बी का मान कितना हो जाएगा, माइनस छः बट्टे दो आ जाएगा, माइनस का तीन आ जाएगा, क्या आ जाएगा यहाँ पे तीन आ जाएगा। बात समझ में आया। अच्छा ए माइनस बी था तो तीन आ जाएगा। बातें समझ में, माइनस है तो प्लस, प्लस होता तो माइनस। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है, तो यहाँ आ जाएगा A square plus B square, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन कि यदि three y square plus x square minus four two y square, तो देखो तीन का तो नौ वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे टू का फोर वाई स्क्वायर हो जाएगा। तो नौ में से चार गया तो पाँच प्लस का एक्स स्क्वायर, पाँच प्लस का एक्स स्क्वायर, ऑप्शन नंबर कौन सा आपको दिख रहा है, ए दिख रहा है। अब यहाँ पे हमारा अगला क्वेश्चन है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर टेन है, हंड्रेड है, तो ए इज टू बी का वैल्यू कितना होने वाला है। इसको आप जो ऐड करोगे तो कितना, चार एक्स स्क्वायर का वैल्यू कितना हो जाएगा भाई, ये आ जाएगा वन थाउजेंड, तो ये कितना एक्स का, सॉरी हंड्रेड, तो एक्स का मान पच्चीस, तो एक्स बराबर कितना आ गया पाँच आया, तो पाँच आया तो ये तीन एकान तीन, पाँच दिया पंद्रह और पंद्रह पच्चीस क्या हो जाएगा भाई, अठारह दशमलव कितना हो गया सात पाँच आ जाएगा इसका आंसर। बात समझ में आया, ओके। यहाँ पे दिया ए बट्टे बी का मान एक बट्टा चार, बी बट्टे सी का एक बट्टा आठ, तो ए का मान दो है, तो सी का मान बताना है आपको। यहाँ से यदि ए बट्टे बी का मान दिया है, ए बट्टे बी का मान दिया है कितना एक बट्टा चार, और ए का मान दिया है दो, तो एक बी का मान कितना आ जाएगा आठ आ जाएगा, और बी का मान यदि आठ आ जाएगा तो यहाँ पे बी का आठ बट्टे सी बराबर कितना एक बट्टे आठ, तो आठ अठ चौंसठ, इसका ऑप्शन नंबर हमारा क्या होने वाला है डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आपके बोर्ड पे ये रहा कि y बराबर यदि y बराबर टू एक्स माइनस वन बटे एक्स प्लस थ्री और y बराबर गिवन है वन, तो आपको बताना है x का मान कितना होगा। तो x का मान कितना हो जाएगा, x बराबर फोर आ जाएगा। ये आप देख लो सॉल्यूशन, ठीक है। तो इस जो भी पेपर आया हुआ था वो काफ़ी इजी पेपर था और मैं चाहूँगा कि ये सारे क्वेश्चंस आप अपने से सॉल्व करने की कोशिश करें। इसका मान हमें ज़रूर बताएं, क्योंकि यहाँ पे ये आ जाएगा तीन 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 या नौ दो ग्यारह, ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाएगा, ये देख लो, ठीक है। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन देखो, ए प्लस टू बी बराबर फिफ्टी फाइव है, ए माइनस टू बी बराबर माइनस का पन तेरह है, तो बी का मान ज्ञात करना आपको, बी का मान कैसे ज्ञात करेंगे, देखो आंसर हमारा सी होने वाला है। अब यहाँ पे देख लो फोर्टी थ्री का, ये देखो आप यहाँ पे सॉल्यूशन गिवन है, ठीक है। यहाँ पे ये मैंने ये क्वेश्चन आपको जानबूझ के मैंने नहीं बताने की कोशिश किया, क्योंकि इतना तो आप जानते ज़रूर हैं। यहाँ पे ये भी क्वेश्चंस देख लो, ये भी क्वेश्चंस कितना हो जाएगा भाई, आंसर हमारा वन ट्वेंटी फाइव होने वाला है, देख लो यहाँ पे सॉल्यूशन, ठीक।
तो मैं चाहूँगा कि क्वेश्चंस जो है वो इजी है। और यहाँ पे ये देखो, ये यदि पावर बेस सेम होगा, मतलब बेस सेम होगा तो पावर हमारा बराबर हो जाता है। और y जो है एक्स से दो अधिक है, मतलब y जो है एक्स से दो अधिक है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि y माइनस एक्स की वैल्यू कितना आ गया, देखो x प्लस वाई की वैल्यू सिक्स आया, ठीक है। और यहाँ से क्या देखने को मिला आपको, इसका आंसर आप बताना है आपको, आंसर हमारा डी है और आपको इसको सॉल्यूशन करके बताना है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, कल देखेंगे मैथ में। Thank you for watching this video. अब जो अगला वीडियो इसमें टेकअप रहेगा वो रहेगा रीजनिंग का, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। रीजनिंग का जो क्वेश्चन देखेंगे तो जैसे कि ए को ट्वेंटी वन लिखा गया है, ओ ए आर को थर्टी फोर लिखा गया है और आर ओ ए आर को क्या लिखा जाएगा। तो आप देखो यदि देखना चाहेंगे तो इसमें आर ओ ए आर यहाँ तक तो आपको पता है कि थर्टी फोर होने वाला है, तो आर की वैल्यू प्लेस वैल्यू कितना है, तो आर का प्लेस वैल्यू आपको दिख जाएगा कि अठारह है और अठारह चौंतीस कितना हो जाता है, फिफ्टी टू हो जाता है। बात समझ में आया? ये ये जो क्वेश्चन था कुछ नहीं था, बस प्लेस वैल्यू को आपको सजाना था। प्लेस वैल्यू से आपको ए बी सी डी का बार बार कहता हूँ मैं, प्लेस वैल्यू याद रखना है और याद रखोगे तो आपका ये ईजिली समझ में आ जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो आपका क्यू का ये वैल्यू आपको टेन दिया है और एफ ए एक्स की वैल्यू फिफ्टी दिया है, तो ये जीरोक्स के आपको बताना है जीरोक्स क्या होता है। तो क्यू कितना होता है आपको पता है कि जे क्यू, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि जे का वैल्यू प्लेस वैल्यू टेन है, क्यू का वैल्यू कितना है, इसका जो प्लेस वैल्यू सेवनटीन हो जाता है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि अपोजिट नंबर लेना है, एफ ए एक्स में अपोजिट क्या है, एफ ए एक्स में एफ किसका अपोजिट है, तो आपको यहाँ पे दिखना पड़ेगा। जैसे वी जो है ई का अपोजिट है तो क्या हो जाएगा, यू किसका हो जाएगा, उफ, तो यू हो जाएगा, यू किसका हो जाएगा भाई, यू आ जाएगा, फिर इसका अपोजिट आ गया समझ में। और जीरोक्स में से क्या आ जाएगा, सी का, सी का प्लेस वैल्यू तीन है, ई फाइव मतलब ई का प्लेस वैल्यू कितना हो जाएगा, ई तो पाँच होता है और पाँच में कितना बाईस जोड़ना है, बाईस आ गया। आर का प्लेस वैल्यू आर किससे हो जाएगा भाई, आर जो आप देखेंगे तो एस एच आई आर, तो आई का वैल्यू नाइन है, प्लस में ओ का प्लेस वैल्यू कितना, ओ किससे संबंधित है, एल ओ, तो एल फोर, एल फोर कितना, एल का वैल्यू कितना हो जाएगा, यदि आपने ओ का प्लेस वैल्यू ग्यारह तो ये ग्यारह हो जाएगा और यहाँ पे एक्स की वैल्यू तीन हो जाएगा। इन सबको यदि आप ऐड करो तो फोर्टी नाइन हो जाएगा। यहाँ पे ये देख लो, ठीक है, ये अपोजिट है, सारा का सारा वैल्यू अपोजिट था, तो फोर्टी नाइन इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखो कूट भाषा में ए सी को नाइन और ए जी एल ई को थर्टीन लिखा गया, तो या फिर सी को क्या लिखा जाएगा, ए का प्लेस वैल्यू कितना है वन है, सी का थ्री है और ई का फाइव है, तो पाँच चार नौ ही आ रहा है, इसमें चार ऐड देखो यहाँ पे ए को वन, सी का थ्री और यहाँ पे कितना आएगा पाँच चार नौ आ जाएगा, उसमें कितना ऐड किया है चार ऐड किया तो यहाँ पे थर्टीन आ गया। उसी प्रकार आपको क्या बताना है, उसी प्रकार एफ ए सी में एफ का प्लेस वैल्यू कितना होता है, एफ का प्लेस वैल्यू आ जाएगा आपका सिक्स प्लस वन प्लस का थ्री प्लस का फाइव, कितना आ गया पाँच तीन आठ एक नौ नौ छः पंद्रह, ऑप्शन नंबर सी। तो मैं चाहूँगा कि आप बार बार ए बी सी डी की प्लेस वैल्यू याद रख लें ताकि आपके पेपर में ये सारा इजी हो जाना है। जैसे यहाँ पे देखो एफ की वैल्यू सिक्स दी कर रही है और यहाँ पे टी एच ई की वैल्यू थर्टी थ्री, तो वुमेन की वैल्यू कितना हो जाएगा भाई सात थर्टी सिक्सटी सिक्स होने वाला है। क्यों? क्योंकि टी एच ई में देखो यहाँ पे टी की प्लेस वैल्यू कितना है बीस है, एच का आठ है और ई का फाइव है, इसकी सम कितना है थर्टी थ्री। तो इसी प्रकार आपका डब्ल्यू की प्लेस वैल्यू कितना होता है तेईस होता है, ओ का पंद्रह, एम का तेरह और ए का कितना वन, एन का फोर्टीन, इन सब का सम कितना होगा थर्टी सिक्स होने वाला है। अगला क्वेश्चन है कि यदि आपका एच आई डी का वन फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी हो रहा है तो डब्ल्यू आई डी का क्या होने वाला है। ऑप्शन नंबर हमारा है पंद्रह सौ साठ, बी है बत्तीस सौ पैंसठ, हमारा सी जो है वो है आपका कितना चौदह इकतालीस सौ चालीस और डी है हमारा पच्चीस अट्ठाईस। आप इसका क्या करना है मल्टीपल कर देना सभी का, जैसे एच आई डी में आठ गुने नौ गुने चार गुने पाँच चौदह चालीस हो रहा है, क्योंकि बड़ा संख्या है तो मल्टीपल होगा ऑब्वियसली। तो इसमें कितना डब्ल्यू का तेईस है, आई का नाइन है, डी का कितना चार पंचे बीस, तो चार पंचे बीस नौ एक सौ अस्सी कितना आ जाएगा चौदह इकतालीस सौ चालीस हो जाएगा। यदि आपने एक्स जेड को कितना लिखा, एक्स को लिखा है चौबीस और बी को सात, रिंग को कितना लिखना है, तो आप खुद ही देखो एक्स की जो वैल्यू होती है वो ऑब्वियसली कितना होता है चौबीस होता है, और बी तो बी का दो और ई का पाँच, तो पाँच दो सात, ये भी सही है। सबकी प्लेस वैल्यू को ऐड करेंगे तो यहाँ पे कितना आ रहा है फोर्टी एट आ जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जैसे आई को नाइन लिखा है तो सी ए पी कितना, तो जू आपको ये बात छप्पन है, बात समझ में आया। ये सारे क्वेश्चंस आपको देखने में मिलेगा, इजी है, लेकिन ये सारा क्वेश्चंस आपके ntpc exam में पूछा गया क्वेश्चंस है, ठीक है। मैं चाहूँगा कि इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें कि बी बराबर दो तो के बराबर ग्यारह, एम ए एन इतना तो एस आई एन इतना, हॉट का वैल्यू कितना होगी। बात समझ में आया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है कि यदि एक अगस्त उन्नीस सौ सतासी को कौन सा दिन था, तो एक अगस्त उन्नीस सौ सतासी के दिन में आपको ऑप्शन है कि शनिवार, गुरुवार, रविवार, मंगलवार। आंसर है शनिवार। देखते हैं कैसे। आपको कोड यदि याद है तो देखो दिनांक पहले लिखेंगे, फिर दो अंक था दिनांक का दो अंक लिखना है, फिर महीने का कोड लिखना है, और लीप वर्ष की संख्या, फिर वर्ष के अंतिम तिथि क्या थी और शताब्दी कोड क्या था। तो जैसे आपको पता है कि दिनांक है एक अगस्त, तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, दिनांक लिख दिया। उसके बाद हमें पता है कि अगस्त का जो कोड होता है वो दो होती है। उसके बाद आपका सतासी शताब्दी कितना था, सतासी था, तो हमने सतासी लिख दिया। उसके बाद आपको क्या लिखना है, लीप वर्ष था, तो लीप वर्ष कितने आएंगे सतासी, उन्नीस सतासी में, तो इक्कीस चौका कितना होता है चौरासी हो जाएगा। और यहाँ पे कितना शताब्दी कोड क्या है जीरो, तो ये सा इसको यदि सात से आप डिवाइड करना चाहेंगे तो कितना आने वाला है आपका आ जाएगा एक सौ ग्यारह बट्टे सात। इसको डिवाइड करेंगे छठवां दिन, और छठवां दिन क्या आंसर आ जाएगा शनिवार आ जाएगा। बात समझ में आया। तो एक अगस्त उन्नीस सौ सतासी कौन सा दिन था, शनिवार था। बाईस फरवरी दो हज़ार बाई बा, दो को शुक्रवार था तो पंद्रह मार्च 2008 को कौन सा दिन था, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है शनिवार, रविवार, शुक्रवार, सोमवार। इसका भी आंसर हमारा होगा शनिवार। देखिए यहाँ भी सेम करना है। बाईस फरवरी का 2002 से लेके पंद्रह मार्च 2000 तक कुल कितने दिन होंगे, तो आपको पता है यहाँ पे कितने छः छः साल का अंतराल है, तो ये आ गया बाईस सौ कितना तेरह दिन। इसमें कितने शेष बच रहे हैं, एक दिन शेष, सात से डिवाइड करना है तो एक दिन शेष बच रहे हैं। उसके बाद आपको पंद्रह मार्च 2008 को देखना है, तो पंद्रह मार्च 2008 को कौन सा दिन शेष, तो एक बचा, तो शुक्र में एक जोड़ेंगे क्या आ जाएगा, शनि आ जाएगा। बात समझ में आ रहा है। यहाँ इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है, कुल कितने दिन होने वाला है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन देखेंगे फिगर काउंटिंग से कि निम्न फिगर में कुल कितने त्रिभुज हैं, तो यहाँ पे देखना ऑप्शन है ए दस, उसके बाद सात, पाँच और छः। इसका जो आंसर हो जाएगा राइट आंसर हमारा होगा, इसमें टोटल सात त्रिभुज है। देखते हैं कौन सा, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, टोटल कितने त्रिभुज हो गए, सात त्रिभुज हो गए। बात समझ में आया। उसके बाद निम्न में आकृति में देखना है त्रिभुजों की संख्या कितना है, तो भाई एक दो तीन चार और ये बड़ा वाला पाँच, उसके बाद यहाँ पे देखेंगे छः, उसके बाद ये सात, टोटल कितने दिख रहा है आपको, सात दिख रहा है। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, ए हो जाना है। ठीक, ये जो क्वेश्चन है ग्रुप डी में पूछा गया क्वेश्चन है, इसमें देखो, इस यदि इसमें देखना चाहते हैं तो इसमें आपके यहाँ पे क्या दिख रहा है कि इसमें कुल कुल त्रिभुजों की संख्या ज्ञात करना है। इसमें भी देखो एक दो तीन और एक बड़ा वाला यहाँ से ये चार हो जाएगा, फिर यहाँ से एक दो तीन चार चार आठ हो जाएगा, फिर यहाँ पे चार हो जाएगा तो बारह और एक तेरह हो जाएगा। तो टोटल कितने त्रिभुज होंगे इसमें, टोटल तेरह त्रिभुज है। ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा आने वाला है, सी आ जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि निम्न में आकृति को बनाने के लिए न्यूनतम कितनी सीधी रेखाएं खींची गई। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल आपको कितना सीधी रेखा दिख रही है, टोटल नौ सीधी रेखाएं दिख रही है। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा देखने को मिल जाएगा आपको कि इस ये जो आकृति है इसमें कितने टोटल आयताकार बक्से हैं। तो आप देख लो ये आपका क्या हो गया, एक दो तीन चार, उसके बाद पाँच छः, उसके बाद कौन सा है सात देखने को मिल रहा है, ये आठ देखने को मिल जाएगा। उसके बाद और आप देखने की कोशिश करोगे तो कितना आ जाए, कितना आ रहा है भाई इसमें, तो टोटल यहाँ पे कितना दिख रहा है उन्नीस, टोटल इसमें कितने आ जाएंगे, उन्नीस आयत हो जाएंगे। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और ये रहा गणितीय चिन्ह से जो बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे भागा का अर्थ गुना है, प्लस का अर्थ माइनस है, मल्टीपल का अर्थ प्लस है और माइनस का अर्थ यदि डिवाइड है तो पच्चीस प्लस का पच्चीस प्लस का अठारह माइनस का तीन और इंटू सात डिवाइडेड बाय तीन, क्या होगा इसका वैल्यू? इसका आंसर जो हो जाएगा ये फोर्टी हो जाएगा। देखते हैं इसका आंसर कैसे फोर्टी हुआ। यहाँ पे आपको बस साइन चेंज करना है। यदि आपने साइन चेंज किया तो यहाँ पे पच्चीस माइनस अठारह डिवाइडेड बाय तीन प्लस सात गुने तीन सात या इक्कीस हो जाएगा। अठारह के तीन से तो छः आ जाएगा, पच्चीस माइनस छः आएगा तो कितना आ गया उन्नीस, उन्नीस पे यदि आपने इक्कीस जोड़ा तो कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा। बात समझ में आया? जो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन मैं चाहूँगा कि आप लोग बनाएं, ठीक है। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे है कि एक सौ इकतालीस, एक सौ उनतीस और एक सौ उनासी, एक सौ इक्यावन। आपको इसका आंसर बताना है। Thank you for watching this video. यदि आपको अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़ने के लिए ntpc और के, या ntpc से संबंधित कोई भी क्वेरी के लिए हमारा app mechanical forum app download करें और आप वहां पे जाके अपना SATY10 करके आप SATY10 code use करके दस परसेंट का डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं, जिससे आपको अच्छे, अ, मतलब टेस्ट सीरीज जो है, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा टेस्ट सीरीज है, मिल जाएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।